नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे 2022 Tata Nexon XZ plus variant के बारे में। XZ plus एक ऐसा वेरिएंट है इस गाड़ी का जो सबसे ज़्यादा बिकता है, सबसे ज़्यादा value for money variant है और सारे ही काम के features आपको इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं। इसकी एक शोरूम कीमत है 9.99 लाख रुपीज़ और इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 1.2 लीटर का 3 cylinder turbo charge petrol engine जो कि प्रोड्यूस करता है 118 bhp की पावर, 170 Nm का टॉर्क, दो airbag, ABS, EBD, brake assist, hill assist, electronic stability control, roll over mitigation जैसे features आपको इस गाड़ी की safety के अंदर दिए गए हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप दिल्ली एनसीआर के आसपास की लोकेशन से हैं और अपनी गाड़ी का Ownership Experience और सभी व्यूवर्स के साथ शेयर करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा मोबाइल नंबर है, वहाँ पे आप मुझे Whatsapp पे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी गाड़ी का Ownership Experience और सभी लोगों के साथ भी दोस्तों शेयर कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो को करते हैं शुरू। फ्रंट में दोस्तों आपको इस गाड़ी के अंदर मिलती हैं LED DRLs, projector headlight जो कि आपको बेस वेरिएंट से ही मिलने लगती हैं और नीचे की साइड आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं फॉग लैंप्स जो कि कॉर्निंग फॉग लैंप्स दोस्तों यहाँ पे हैं। फ्रंट ग्रिल्स आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक फिनिशिंग में आपको मिलती है। 209 mm की आपको मिलती है गाड़ी के अंदर ग्राउंड क्लियरेंस। फिलहाल चलते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल की तरफ और बात करते हैं इसके टायर साइज के बारे में। 16 इंच के आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलते हैं। 215/60 R16 यहाँ पे आपको टायर प्रोफाइल मिलती है। फ्रंट के दोनों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं और रियर टायर में drum brakes. Piano black finishing में आपको ORVMs मिलते हैं विद इंडिकेटर। इलेक्ट्रिकली आप इनको फोल्ड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट भी आप इनको कर सकते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं बॉडी साइड क्लैडिंग भी यहाँ पे आपको tata nexon के अंदर दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। ऊपर की साइड आपको रूफ में मिलती हैं रूफ रेल्स, कोई भी सनरूफ का ऑप्शन आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता है। पीछे की साइड आपको मिलता है शार्क फिन एंटीना दोस्तों गाड़ी के अंदर। और कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको देखने को मिलती है Tata Nexon XZ Plus की बैक प्रोफाइल लुक्स। बात करते हैं बैक प्रोफाइल के features के बारे में, तो पीछे आपको स्पॉइलर के बिल्कुल सेंटर में मिलता है हाई स्टॉप माउंट लैंप और दोस्तों बैक ग्लास के अंदर आपको दिया गया है डिफोगर वाइपर वॉशर का भी ऑप्शन। और बिल्कुल सेंटर में यहाँ पे आपको टाटा का लोगो मिलता है, उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे nexon की ब्रांडिंग करी गई है। एलईडी आपको गाड़ी के अंदर मिलती हैं टेल लाइट्स। बैक बम्पर के अंदर आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं और दोनों ही साइड आपको मिलते हैं रिफ्लेक्टर्स। रिवर्स में आपको दोस्तों यहीं पे दिया गया है एक पार्किंग कैमरा, जिसकी क्वालिटी मैं आपको Interior में चल के दिखाऊंगा। 44 लीटर्स की आपको गाड़ी के अंदर मिलती है पेट्रोल फ्यूल टैंक कैपेसिटी और कंपनी क्लेम करती है इस गाड़ी का 17.2 kmpl का माइलेज हाईवे पे, 13.41 का माइलेज सिटी के अंदर।
इस तरीके की आपको रिमोट की मिलती है, दोनों ही रिमोट कीज़ मिलती हैं, चार बटन्स मिलते हैं। फिलहाल गाड़ी को करते हैं अनलॉक और चलते हैं गाड़ी के Interior की तरफ। ड्राइवर साइड डोर में यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर का भी ऑप्शन जो है वो दोस्तों दिया गया है। ड्यूअल टोन फिनिशिंग में आपको गाड़ी के अंदर मिलता है Interior, पियानो ब्लैक फिनिशिंग का यूज़ किया गया है डोर पे। चारों ही पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। नीचे की साइड स्पीकर, बोतल होल्डर का स्पेस, डोर पॉकेट का स्पेस और यहाँ पे फिट किया गया है ओ आर वी एम्स को इलेक्ट्रिकली फोल्ड, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने के लिए बटन। फ्रंट की जो दोनों सीट्स हैं, दोनों ही सीट्स में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पे दोस्तों दिए गए हैं। जो ड्राइवर साइड सीट है यहाँ पे आपको हाइट एडजस्ट करने का भी ऑप्शन दिया गया है गाड़ी के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बैठते हैं गाड़ी के अंदर और बात करते हैं और features के बारे में। टिल्ट एडजस्टेबल आपको गाड़ी के अंदर स्टीयरिंग मिलता है, लेफ्ट हैंड साइड पे ऑडियो के कंट्रोल्स, कॉल कनेक्ट, डिस्कनेक्ट और दोस्तों पियानो ब्लैक फिनिशिंग का यहाँ पे स्टीयरिंग में यूज़ किया गया है। कंप्लीट आपको डिजिटल मिलती है MID display. Left hand side पर आपको आरपीएम मीटर मिलता है, सेंटर में डिजिटल डिस्प्ले जिसके अंदर आपको trip A, trip B, average fuel economy ये सब चीज़ें मिलती हैं और राइट हैंड साइड पर आपको दिया गया है फ्यूल मीटर गाड़ी के अंदर। क्रूज कंट्रोल का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता है। Engine start stop button driver के लेफ्ट हैंड साइड पे दिया गया है। सेवन इंच की यहाँ पे आपको मिलती है गाड़ी के अंदर टच स्क्रीन, जिसके अंदर आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे features दोस्तों दिए गए हैं। और रिवर्स कैमरा की जो इसकी क्वालिटी है, ऐसी कुछ आपको यहाँ पे क्वालिटी देखने को मिलती है गाड़ी के अंदर। चार स्पीकर्स यहाँ पे आपको इस Infotainment सिस्टम के अंदर दिए गए हैं और चार ट्वीटर्स आपको दिए गए हैं। ऑक्स कनेक्टिविटी मिलती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, रेडियो मिलता है आपको और टच का रिस्पॉन्स भी काफ़ी क्विक है, तो टच का रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पे इस गाड़ी का काम करता है दोस्तों। बात करें अगर हम इसके और features के बारे में, तो नीचे यहीं पर आपको एसी वेंट मिलते हैं देखने को। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर जो है वो देखने को दिया गया है। यहीं पे nexon की ब्रांडिंग भी करी गई है। पियानो ब्लैक फिनिशिंग का यहाँ पे यूज़ किया गया है और कुछ और फिजिकल बटन्स यहाँ पे नीचे दिए गए हैं गाड़ी के अंदर, जिससे आप अपना बूट वगैरह भी ओपन कर सकते हैं। ट्वेल्व वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे दिया गया है, एक यूएसबी पोर्ट दिया गया है दोस्तों। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी आपको देखने को मिलती है और तीन मोड्स में आप गाड़ी यहाँ पे चला सकते हैं, इको मोड, सिटी मोड और स्पोर्ट्स मोड। और बिल्कुल सेंटर में आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन साइज़ का यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट दिया गया है और जिसके अंदर काफ़ी अच्छी स्टोरेज अवेलेबल है दोस्तों। कप होल्डर्स भी यहीं पे इसी के अंदर दिए गए हैं। बात करते हैं और features के बारे में। ऊपर की साइड आपको मिलता है day night rear view mirror जो कि मैनुअल है और रूफ में आपको एक एलईडी लाइट मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस के साथ है और यहीं पर आपको सनग्लास होल्डर भी दिया गया है। को ड्राइवर साइड आपको एक छोटे से साइज़ का वैनिटी मिरर मिलता है और फोल्डेबल आपको गाड़ी के अंदर मिलते हैं ग्रैब हैंडल्स। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का ग्लोव बॉक्स। tata nexon का जो दोस्तों ग्लोव बॉक्स है, आप देख के चौंक जाएंगे कितने बड़े साइज़ का यहाँ पे आपको ग्लोव बॉक्स दिया गया है। एक यहाँ पे ट्रे भी आपको इसके अंदर दी गई है और लाइट भी इसके अंदर अवेलेबल है।
तो फिलहाल इसको करते हैं बंद और बात करते हैं इस गाड़ी की फिट एंड फिनिश के बारे में और प्लास्टिक क्वालिटी के बारे में। तो टाटा अपनी गाड़ियों के अंदर दोस्तों हार्ड प्लास्टिक का यूज़ करता है और यहाँ पे nexon में भी XZ plus variant में भी हार्ड प्लास्टिक का ही यूज़ किया गया है देखने को। तो ये सब features थे फर्स्ट रो के, भी चलते हैं सेकंड रो की तरफ। रियर के डोर में भी दोस्तों आपको पावर विंडो का स्विच यहाँ पे दिया गया है, सिल्वर फिनिशिंग में डोर ओपनर, नीचे की साइड यहाँ पे दोस्तों आपको स्पीकर मिलता है, बोतल होल्डर का स्पेस दिया गया है। कुछ इस तरीके की आपको रियर की सीट्स मिलती हैं। 60-40 स्प्लिट में आप इनको फोल्ड कर सकते हैं, एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं और सेंटर में आपको दिया गया है armrest with cup holder space. तो अभी मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ कितना स्पेस यहाँ पे दिया गया है। ड्राइवर साइड सीट मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच है। तो जब मेरी हाइट के सेम बंदे आगे पीछे बैठते हैं तो काफ़ी अच्छा नी रूम यहाँ पे मिलता है। रियर में आपको एसी वेंट दिए गए हैं, बट दोस्तों कोई भी यहाँ पे आपको चार्जिंग सॉकेट नहीं मिलता है। दो अडल्ट और एक छोटा बच्चा बहुत ही आराम से कंफर्टेबल होकर nexon के अंदर बैठ सकते हैं और रियर की सीट्स भी काफ़ी कंफर्टेबल है, अंडर थाई सपोर्ट्स भी काफ़ी अच्छी है इनकी। और यहाँ पे भी आपको दिए गए हैं रियर में फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स। पीछे की साइड आपको रूफ में कोई भी लाइट जो है वो नहीं मिलती है दोस्तों। तो सबसे मेन बात ये निकल के आती है जब आप रियर सीट पे बैठते हैं इस गाड़ी के, कंफर्ट बहुत ही टॉप नॉच क्वालिटी का यहाँ पे इस गाड़ी के अंदर ऑफर किया गया है। इस गाड़ी की जो सीट्स हैं दोस्तों, चाहे ड्राइवर साइड सीट हो चाहे रियर की सीट्स हो, कंफर्ट बहुत अच्छा है। सीट की कुशनिंग्स बहुत अच्छी है, रिक्लाइन एंगल काफ़ी अच्छा है रियर की सीट्स का भी। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इस गाड़ी के बूट की तरफ। तो बूट एक्सेस करने के लिए यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट बटन दिया गया है, जैसे ही आप उसको प्रेस करेंगे आपकी गाड़ी का बूट अनलॉक हो जाएगा। 350 लीटर्स का यहाँ पे आपको tata nexon के अंदर बूट दिया गया है और लाइट भी यहाँ पे आपको अंदर दी गई है। और आप देख सकते हैं दोस्तों रियर की सीट 60-40 स्प्लिट में आप फोल्ड भी कर सकते हैं। पार्सल ट्रे भी यहाँ पे आपको ऑफर करी गई है इस वेरिएंट के अंदर। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का स्पेयर व्हील, कि स्पेयर व्हील में आपको क्या साइज़ यहाँ पे टायर का दिया गया है। 195 बाई सिक्सटी आर सिक्सटीन यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील का टायर का साइज़ मिलता है, जो कि एक प्रोफाइल छोटा टायर है दोस्तों। जो इसके और चार टायर है वहाँ पे आपको मिलता है two one five by sixty R sixteen. तो ये सब features थे दोस्तों Tata Nexon XZ plus variant के अंदर। आपको ये गाड़ी कैसी लगती है, आपकी क्या राय है इसके बारे में, आप नीचे कमेंट करके हमारे साथ वो भी शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप दिल्ली एनसीआर के आसपास की लोकेशन से हैं और अपनी गाड़ी का Ownership review और सभी लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा मोबाइल नंबर है, व्हाट्सएप पर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपना Ownership Experience सभी लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में यही सब बातें थी। वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you so much.